जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, ऐसी कामना दिल से करते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हर रोज़ एक नई से नई वीडियो आप तक लाने की कोशिश रहती है और आज की जो हमारी वीडियो है वो भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज्ञानवर्धक होने वाली है। बहुत सारे लोगों के मन में ये जिज्ञासा होगी, सवाल होगा कि पूजा पाठ करने से हमें क्या फल मिलता है, क्या लाभ होते हैं, क्यों हमें पूजा पाठ करनी चाहिए। बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर सदा ही बनी रहे। बाबा की असीम कृपा आपके ऊपर है, तभी हम ये वीडियो आप सुन रहे हो और हम बना रहे हैं, क्योंकि ये पूजा का ही फल है जो अंदर ज्ञान उदय होता है। अगर हमें जिस रास्ते जाना ही नहीं, उस रास्ते का पूछने का फ़ायदा ही नहीं होता। और मेन बात तो ये है कि देखो कि जब भगवान की पूजा करते हैं हम, उस पूजा को किस तरीके से करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और लाभ। कोई भी पूजा जो होती है स्वार्थ स्वार्थ से रिलेटेड जो भी कोई पूजा होगी उस पूजा का कोई भी फायदा नहीं है। अगर हम किसी भी, वैसे तो हर पूजा पर स्वार्थ से रिलेटेड भी करते हैं कई लोग कि हमें किस लिए करते हैं हम पूजा। मैं आपको आज यह बताऊंगा कि भगवान श्री बालाजी महाराज की या आप अपने इष्ट की या शंकर भगवान की या माँ दुर्गा की या कोई भी आप पूजा याचना साधना करते हो, हमें किस तरीके से करना चाहिए और अगर उस तरीके से हम करते हैं तो हमें कितना फल प्राप्त हो सकता है। फल इस प्रकार का नहीं जैसे कि कई लोग कहते हैं कि लक्ष्मी, इस चीज़ को लक्ष्मी कह देते हैं। किसको? लक्ष्मी, पैसे को। क्या पैसा कभी लक्ष्मी, ये लक्ष्मी है? कभी लक्ष्मी नहीं है। लक्ष्मी होती है सुख, वैभव, दरिद्रता का नाश, आपके घर में समृद्धि हो, रोग रोग कोई आपके घर में पनपे ना, आपके घर में सुख शांति प्राप्त हो, बड़े छोटे का आदर और भाव और सम्मान आपके घर में हमेशा उत्पन्न होता रहे। तो इस प्रकार की जो चीज होती है उसको हम लक्ष्मी की परिभाषा में गिना जाता है, मतलब सुख समृद्धि की परिभाषा में गिना जाता है। उस प्रकार की पूजा जो हम क्या कहते हैं भगवान से ये जो चीज़ें मांगते हैं हम अपनी पूजा में, इस प्रकार का नहीं कि हमें धन चाहिए या हमें इस प्रकार का कार्य कीजिए। हम पूजा किस प्रकार से करें भगवान की, हमें क्यों करनी चाहिए और किस तरीके से करनी चाहिए, मैं वो आपको बता रहा हूँ।
जब भी आप भगवान की पूजा करो, श्री बालाजी महाराज की पूजा करो या माता दुर्गा की पूजा करो, चाहे आप 24 घंटे में से मात्र 5 मिनट भी पूजा याचना करते हो, जो हृदय की आवाज से करोगे वो भगवान तक जरूर पहुंचेगी, 101% पहुंचेगी। दुनिया की कोई भी ताकत इस चीज को रोक नहीं सकती। क्योंकि अगर आप सोचते हो कि पूजा के लिए कोई साज की आवश्यकता है या कोई वस्त्र की आवश्यकता है या कोई श्रृंगार की आवश्यकता है, तो कभी नहीं। पूजा के लिए सिर्फ आपके भाव की आवश्यकता है। आपके अंतरात्मा का जो भाव अपने इष्ट के प्रति जब प्रकट होता है, जब आपके अंदर की जो भाव है श्री बालाजी महाराज के प्रति, हनुमान जी महाराज के प्रति अंदर से जब वो प्रकट होते हैं, तब वो भयंकर रूप ले लेते हैं। उस भयंकर रूप की जो जब हम अपने भगवान के प्रति उस भाव को प्रकट करते हैं, वो भयंकर रूप जो अंदर का भयंकर रूप का मतलब होता है प्रेम। कभी कोई और इस चीज को आप सुन लो, मतलब अंदर का अटूट प्रेम अपने भगवान के प्रति, आपकी निष्ठा भावना, अंदर का प्यार जब भगवान के प्रति अर्पित हो जाता है, तो श्री बालाजी महाराज की जो कृपा है, हनुमान जी महाराज की कृपा है, माँ दुर्गा की कृपा है, आपके परिवार के ऊपर बरसने लग जाती है।
निष्ठा भावना,
अब हम कृपा किस पे नहीं चाहते? क्या हम अपने बच्चों पे कृपा नहीं चाहते? तो हमें अपने बच्चों को भी शिक्षा का मार्ग सिखाना बहुत जरूरी है।
हाँ जी, देना चाहिए।
उन्हें भी हमें हनुमान चालीसा पढ़ना, हमें हनुमान चालीसा लर्न करवाना बहुत जरूरी है। क्या हम अपनी लड़कियों को, आज हम ये तो चाहते हैं कि हमारी बच्ची समाज की हर बुराई से बचे, हर बुराई से, चाहे वो बुराई किसी भी प्रकार की हो। तो हमारा ये भी तो मकसद है कि अंदर से जो बुराई जो दिखाई नहीं देती, एक ऐसी ऊर्जा जो दिखाई नहीं देती और आपके समीप कभी ना आए। जब हमारे अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा दौड़ने लग जाती है तो नकारात्मक ऊर्जा हमारे समीप नहीं आती, क्योंकि अंदर की जो ऊर्जा है, जब अंदर सकारात्मक ऊर्जा काम करती है या आपके भाव के प्रति, भगवान के प्रति जब भाव निकलते हैं, ये पूजा से निकलते हैं। जब हम पूजा करते हैं श्री बालाजी महाराज की या माता दुर्गा की, तो वो संस्कार अब हमारे जो बच्चे हैं वो देखते हैं कि मेरी मम्मी संध्याकालीन माता की आरती करती है, पूजा करती है। चाहे आप दिखावे के लिए नहीं कर रहे, आप दिल से कर रहे हो।
हृदय से कर रहे हो। और हृदय की आवाज, हृदय की आवाज क्या है? हृदय की आवाज भगवान तक जरूर पहुंच सकती है, क्योंकि भगवान तक आप कौन सी आवाज पहुंचा सकते हो? भगवान तक आप मुख के बोल से आप कोई भी आवाज पकाए वो नहीं पहुंचेगी। जब आपके हृदय की और भाव उसमें मिक्स हो जाएगा,
भाव, श्रद्धा और
ये जब अटूट प्रेम का रिश्ता जब भगवान तक पहुंचता है ना, तो भगवान लाखों की भीड़ में अपने भक्त को पहचान लेते हैं कि मेरा भक्त आ रहा है, इसका सम्मान होना चाहिए। आज गले के अंदर कोई आपके माला डालता है या किसी घर में आपका आदर भाव होता है तो भगवान की कृपा ही है, वो आपकी पूजा का फल ही है। अब पूजा का फल हमें आशीर्वाद के रूप में किस प्रकार से प्राप्त होता है? जब हम पूजा करते हैं तो वो आशीर्वाद का रूप कैसे ले लेता है? मान लीजिए हमारी ये बाजू टूटने वाली है, हमारे कर्मों में ये बाजू टूटने वाली है, और हम अपने माता-पिता का आशीर्वाद भी प्राप्त करते हैं, और हम कहीं जा रहे हैं ऐसी जगह पर जहां पर ड्राइविंग करके जा रहे हैं खुद ही, और आगे हमारा संबंध है, एक्सीडेंट लिखा है और बाजू टूटना तय है। अब क्या होगा? अब क्या होगा कि हमने पूजा करी और हमने श्री बालाजी महाराज, हनुमान जी महाराज से विनय प्रार्थना करी, किस प्रकार की है बालाजी महाराज, मेरे हृदय का भाव है कि आपकी अपरंपार कृपा मेरे ऊपर बनी रहे।
आप हमारे साथ आगे चलिए।
आप हम अपने पिता को, अपने श्री बालाजी महाराज को, अपने इष्ट को अपने साथ लेकर चलने की कोशिश करते हैं, अपने गुरु की कृपा को साथ लेने की कोशिश करते हैं। वो किससे मिलता है? वो पूजा का रूप बन जाता है। समझ गए? जब हमारे भाव अपने इष्ट के प्रति प्रकट होते हैं, अपने गुरु के प्रति प्रकट होते हैं, तो एक पूजा का रूप बन जाता है। जब वो पूजा का रूप बनता है तो वो अवतरित होकर किसी ना किसी रूप में हमारी रक्षा करता है। उसको चाहे आशीर्वाद कह दे, चाहे बाबा की कृपा कह दे, चाहे बाबा, हाँ, चाहे हमारी श्रद्धा का भाव कह दे। तो अब क्या है, जब हम बाहर निकले, गाड़ी से उतरे और उतरते ही एक मोटरसाइकिल वाला टकर गया, लेकिन हाथ टूटना था लेकिन नाखून छिल गया। ये पूजा का फल है, ये प्रभु की कृपा का फल है। कहते ना, बिन मांगे मोती मिले, मांगत मिले ना हीर। जब भगवान की कृपा आपके ऊपर होने लग जाती है तो वो कृपा दिखाई नहीं देती, लेकिन उस कृपा को महसूस किया जा सकता है। उस कृपा को देखा नहीं जा सकता, लेकिन महसूस अच्छे तरीके से किया जा सकता है। जैसे कि हवा, हमारे अंदर क्या भगवान की कृपा नहीं है? दो मिनट सांस रोक के दिखा दीजिए आप, क्योंकि कहते हैं ना, पवन पुत्र तुम पवन समाना, वायु देव के पुत्र हैं और वायु के साथ ही हमारे जीवन का संचार चल रहा है। क्या ये भगवान की कृपा ही तो है जो हम दो पल का सांस ले रहे हैं? ये हमारी पूजा का फल ही तो है। हम पूजा कर कर अपने पाप कर्मों को भी उतारते हैं। जब पूजा हम निष्ठा भावना से करते हैं, अपने बच्चों को भी सिखाएंगे, तब सारी जिंदगी कोई भी माँ बाप अपने बच्चों के साथ नहीं रहते, लेकिन जब वो अपने बच्चों के अंदर एक संस्कार की मर्यादा को पैदा कर देते हैं तो उनके बच्चे भी आने वाले पीढ़ियों में ये पीढ़ी दर पीढ़ी यही चीज पैदा करते हैं कि हमारे माता पिता भी पूजा पाठी थे और संस्कारिक थे। संस्कार, जैसे कि एक संस्कार पे भी हम एक वीडियो बनाएंगे कि सोलह संस्कार जो होते हैं व्यक्ति के, जब उसका जन्म होता है तो सोलह संस्कार क्या हैं। तो उसी प्रकार से आप सोचो कि पूजा पाठ करने से हमें परमात्मा की कृपा प्राप्त होती है, जो अभद्र शक्तियों से छुटकारा मिलता है, नकारात्मक ऊर्जा हमसे दूर रहती है, सकारात्मक ऊर्जा का हमारे शरीर में भाव अपने आप ही उत्पन्न होने लग जाता है और वो हमारी तरफ खींची आती है।
नकारात्मक।
जैसे कि हनुमान जी की कृपा, अगर आप हनुमान जी की हनुमान चालीसा कंटिन्यू का पाठ कर रहे हो तो हनुमान जी की अद्भुत कृपा आपके शरीर पर वास करने लग जाएगी। क्यों? वो कृपा दिखाई नहीं देती, लेकिन अदृश्य रूप से आपकी रक्षा करती है, पल पल रक्षा करती है। ये पूजा का फल है। चाहे किसी भी देवी देवता की पूजा करते हो, लेकिन बगैर भाव के वो पूजा कभी प्रकट नहीं हो सकती। आपको भाव दिखाना पड़ता है। जैसे कि अब एक हनुमान जी की हम पूजा कर रहे हैं, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, तो वो रक्षा तो करेगी क्योंकि आपने मुख से गुणगान किया है, क्योंकि तुलसीदास जी के वचन कभी हनुमान जी झूठे नहीं करा सकते, समझ गए। लेकिन वो रक्षा तो करेगी, लेकिन उसमें भाव भी प्रकट होना चाहिए। भाव के बगैर भगवान कभी भी नहीं प्राप्त होते। अगर, अगर अंदर से भाव उदय नहीं होगा भगवान के प्रति, देखो कहीं भी आप जा रहे हो, चाहे आप भजन गाते हो, अगर आपके अंदर कोई सरस्वती है, कहते हैं ना कि सरस्वती मय जिष्टता वीणा पुस्तकधारणी हंस बहानी मां युक्ता विद्यादान करो मम्मा। अगर आपके पास सरस्वती का वास है और आप भजन गा रहे हो और आपके अंदर अहंकार की बू नहीं होनी चाहिए। किसी ने कह दिया भैया मुझे ये भजन सुना दीजिए, क्या पता उस भजन से सामने वाले के भाव कितने प्रकट होते हो भगवान के प्रति। भगवान के प्रति भाव प्रकट होने चाहिए, अपनी इंद्रियों को निछावर भगवान के प्रति करना चाहिए। और भगवान, क्योंकि भगवान के श्री चरणों में अगर आप अपनी इंद्रियों को छोड़ दोगे, एक ही प्रार्थना कीजिए कर सुबह सवेरे कि बाबा मैं पूजा पाठ करता हूँ लेकिन पूजा करने की विधि नहीं जानता, मैं निस्वार्थ पूजा करना जानता हूं।
निस्वार्थ।
मुझे अंदर अगर कहीं ना कहीं स्वार्थ भी प्रकट हो तो उसको भी आपने दबाना है। हे श्री बालाजी महाराज, हे हनुमान जी महाराज, मेरे अंदर से कभी भी स्वार्थ भावना उत्पन्न हो। अगर मेरे अंदर कंठ में सरस्वती का वास है तो कोई भक्त अगर भजन सुनना चाहता है आपके नाम का तो मैं सुना दूं।
हाँ जी।
तो ये भाव जब प्रकट हो जाएंगे तो पूजा अलग ही रूप में हो जाएगी। पूजा का मतलब ये नहीं कि आप इसके लिए स्थान पे ही बैठना अनिवार्य है, नहीं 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 नहीं, गलत। पूजा का मतलब ये है कि 10 मिनट के लिए आप अपने प्रभु के चरणों में विलीन हो जाओ। चाहे 24 घंटे में चाहे 2 मिनट दे दो, क्योंकि एक बात याद रखो, 24 क्या सारी जिंदगी उसी की है, लेकिन हम अपने 24 घंटे में मात्र 2 मिनट भी उन्हें नहीं दे सकते। बहुत से लोग इतने बिजी अपनी लाइफ को कर देते हैं जैसे कि जिंदगी वही है। नहीं, प्रभु की भक्ति ही असली जिंदगी है। अगर उसको समझ, अब चाहे इसमें लोग चाहे अनलाइक करें चाहे करें लाइक, ये भी वही करवाने वाला है, क्योंकि प्रत्यक्ष को कभी प्रमाण नहीं देना पड़ता। और श्री हनुमान जी की कृपा प्रत्यक्ष रूप में, कलयुग रूप में, प्रधान रूप में है। वो देखते हैं कि मेरा भक्त कितनी याचना कर रहा है, कितनी पूजा कर रहा है मेरे प्रति, कितने भाव प्रकट कर रहा है मेरे प्रति। क्या अपने भक्त को लाखों की भीड़ में बाबा छांट लेते हैं। मेहंदीपुर कहते हैं बाबा तेरे भक्त बतेरे, भक्ति पूजा करने वाला कोई कोई। तो बाबा के भक्तों की तो कोई कमी नहीं है। मेहंदीपुर की मेहंदीपुर में जब लाइन में लग के कहीं भी जाते हैं वहां पर तो जब भी जय श्री राम बोलते हैं, किसी भी मंदिर में जाएंगे जय श्री राम बोलेंगे, लेकिन उसके बाद भगवान ये कहते हैं मात्र 2 मिनट भी दे दो, वो 2 मिनट भी 24 घंटे के बराबर हैं आपके। 24 घंटे आप टेंशन में भी हो ना, तब भी मात्र 2 मिनट प्रभु के भजन में लीन हो जाइए और देखिए कैसे अद्भुत ऊर्जा आपके अंदर से प्रकट होने लग जाएगी अपने आप ही। देखो, अगर आपको कोई दुख है, दर्द है, जब बच्चा छोटा होता है वो अपनी माँ को कहता है। एक बार आप अपने इष्ट को, अपने गुरु को अपनी माँ बनाकर देखिए, जब आपके साथ, जब इस संसार में, क्योंकि ये मृत्यु लोक है, ये कर्म क्षेत्र है, सभी को छोड़ना पड़ेगा, आज नहीं तो कल छोड़ना पड़ेगा, छोड़ना सभी को पड़ेगा। तो इससे पहले उस परम पिता परमात्मा के श्री चरणों का आसरा प्राप्त कीजिए, ताकि अगर याद रखना, बुढ़ापे में तो सभी राम बोलते हैं, बुढ़ापे में तो सभी राम बोलते हैं, मजा तो जब आए जब जवानी में राम निकले।
क्योंकि बुढ़ापा तक, फिर बुढ़ापा लिखवा लीजिए आप हनुमान जी महाराज से, क्योंकि हनुमान जी कभी बूढ़े ही नहीं हुए। <laughs> क्योंकि हनुमान जी कभी बूढ़े ही नहीं हुए। जो जन्मा तो है लेकिन मरा कभी नहीं। ऐसे देव की पूजा याचना करोगे अंदर से मजा आ जाएगा। भक्ति अंदर से की जाती है, बाहर से तो शरीर का भी दिखावा है, सब मैल ही मैल है, अंदर ही सब कुछ है। अंदर हम ढूंढ तुझे बाहर रहे लेकिन बसा तू हमारे अंदर है, ये हम भी जानते हैं। लेकिन वो कहते हैं ना, एक जैसे कि गणित है, गणित की एक कुंजी होती थी, कुंजी, कुंजी तो जो बुक डिपो पे मिलती थी, तो ऐसा ही ये पूरा संसार एक गणित है, उसकी कुंजी अंदर ही वास करती है, सिर्फ उसमें उत्तर उसी के अंदर ही है।
हाँ जी, हाँ जी।
आप भाव प्रकट कीजिए, पूजा का भाव प्रकट कीजिए, अपने बच्चों में भी भाव प्रकट कीजिए।
डिक्शनरी।
पूजा करने से भगवान की पूजा चलते फिरते भी होती है, ये नहीं सिर्फ अंदर के भाव। चाहे 24 घंटे में 2 मिनट श्री बालाजी महाराज के आप श्री चरणों में प्रकट कीजिए, अपने अपनी हाजिरी लगाइए और देखिए जो सारी आपके पूरा पूरा 24 घंटे में तो बाकी घंटे तो आपके, बाकी घंटे आपके हैं।
हम्म।
तो यही बात मैं आपको बता रहा हूं। मैंने ये थोड़ी सी वीडियो बनाई है, एक व्यक्ति का क्वेश्चन था इस प्रकार का, क्योंकि हम क्वेश्चन जो
क्योंकि ना बहुत सारे लोग ऐसे सोचते हैं कि पूजा करने से क्या मिलता है, कुछ नहीं मिलता है, रोज हम करते हैं और फिर <laughs>
हाँ कई बार हमें ना फोन करते हैं, कहते जी मैं तो इतने साल से बाबा का भगत हूँ और फिर भी मेरे घर में तो कलेश नहीं जाता, फिर भी मेरे घर में तो कलेश कलेश।
परेशान हुआ। तो ये वीडियो उनके लिए बहुत जरूरी थी।
तो मैंने ये कहा है कि चाहे 2 मिनट दो, लेकिन निस्वार्थ पूजा चाहिए हनुमान जी को, स्वार्थ से भरी हुई पूजा नहीं चाहिए, अभिमान से। रावण के पास क्या नहीं था, क्या नहीं था, जिसने कैलाश उठा दिया, क्या सब कुछ तो था उसके पास, क्या नहीं था।
बहुत कुछ था।
महादेव की अपरंपार कृपा थी, लेकिन उसके पास एक अभिमान भी था, मैं था। अगर वो सामने एक उंगली करता था तो तीन अपनी तरफ करता था। तो इसी प्रकार से एक अंदर से वो ना करो, आप भाव प्रकट कीजिए श्री हनुमान जी महाराज पे 101% आपके ऊपर कृपा होगी। किसी के दिखावे की जरूरत नहीं है, अंदर के भाव भगवान पहचानते हैं वो। क्योंकि अगर हम तंग है, मान लो हम तंग है और हम कहते हैं हे श्री बालाजी महाराज मैं बहुत तंग हूँ, आंसू की धारा आपने भगवान के श्री चरणों में छोड़ दी, तो भगवान किस रूप में आएंगे? किसी ना किसी के रूप में जरूर आते हैं वो। सिर्फ मन को पहचानिए आप, आप देखिए उस नजरों से कि आप किस प्रकार से देख सकते हो। आगे आगे और भी आपके लिए अच्छी अच्छी बेहतरीन से बेहतरीन वीडियो हम बनाएंगे। आपका प्रेम बहुत मिल रहा है और सच में दिल से जय श्री राम आप सभी के प्रेम के लिए आपको दिल से प्यार करते हैं हम। और जो व्यक्ति हमारी वीडियो देख रहे हैं, अधिक से अधिक आप शेयर भी करते हो। सब प्रभु की कृपा है, आ, हमारे ऊपर है तो आपके ऊपर भी है। जो देख रहा है, जो दिखा रहा है, है तो वही, और जो बना रहा है उस पर भी वही बनवा रहा है।
हाँ।
तो इसकी कृपा है तब जाकर ये बोल भी निकलते हैं। तो भैया जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।
जय श्री जय श्री बालाजी महाराज।